नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम उपन्यास एक सामान्य परिचय पढ़ेंगे, ठीक है। और आने वाली वीडियो में हम बाकी के हिस्से जो भी बचेंगे इस वीडियो में वो आपके साथ साझा करेंगे, ठीक है। उपन्यास के संबंध में जानकारियाँ एक वीडियो में हम नहीं समेट सकते हैं, तो शुरू करते हैं साथियों। और आपको बता दें कि NTA UGC NET Hindi के पाठ्यक्रम के अनुकूल हम वीडियोस ला रहे हैं, आपको लाभ पहुंचेगा, वीडियो पूरी देखिएगा। तो साथियों, उपन्यास के संदर्भ में जो भी जानकारी है वो हम एक एक करके साझा कर रहे हैं। पहला है, उपन्यास आधुनिक गद्य की एक प्रमुख विधा है जिसका जन्म अठारहवीं शती में पश्चिम में हुआ था। हम सभी को पता है कि उपन्यास जो है ये पश्चिमी विधा है, ठीक है। अभी हिंदी में भी इसका प्रयोग बखूबी ढंग से हो रहा है। आगे पढ़ते हैं। उपन्यास दो शब्दों से मिलकर बना है, उप जिसका अर्थ है निकट और न्यास जिसका अर्थ है थाती। इस आधार पर उपन्यास का अर्थ है वह रचना जो सामाजिक जीवन के अत्यंत निकट हो। सामाजिक जीवन के निकट होने के कारण ही उपन्यास को आधुनिक युग का महाकाव्य भी कहा गया है। आगे एक रचनाकार हैं जिनका नाम है रोल्फ फोकस। रोल्फ फोकस ने अपने प्रसिद्ध लेख the novel as an epic में, ठीक है, उपन्यास को महाकाव्य के समक्ष बताया है, ठीक है। और the novel as an epic का अर्थ है उपन्यास महाकाव्य के रूप में। ओके, आगे है, उपन्यास का मूल संबंध यथार्थ से माना गया है और इसी अर्थ में यह पारंपरिक आख्यायिकाओं से अलग है। मतलब जो उपन्यास का जो मूल संबंध है वो यथार्थ से है, वास्तविकता से है। पारंपरिक रूप से जो कहानियाँ चली आ रही थी, कथाएं, आख्यायिकाएँ, जिसका अर्थ है वो अब नहीं लिखी जाती इस तरह से, ठीक है। तो यथार्थ को लिखा जाता है उपन्यासों के माध्यम से। विभिन्न आलोचकों ने इस यथार्थवादी आग्रह को उपन्यास का सामान्य कथा से भेदक तत्व माना है। ओके, यथार्थवाद को एक अहम तत्व माना है। अभी नोवेल को बांग्ला में और हिंदी में उपन्यास, उर्दू में नोवेल को नाविल, मराठी में नोवेल को कादम्बरी और गुजराती में नोवेल को नवल कथा कहा जाता है। भारत में उपन्यास की विधा पाश्चात्य साहित्य की देन है, जिसका सबसे पहले प्रभाव बांग्ला साहित्य पर पड़ा था। अंग्रेजी उपन्यासकार हेनरी फील्डिंग कृत टॉम जोन्स की तर्ज पर टेक चंद्र ठाकुर ने आलालेर गरेर दुलार नामक उपन्यास रचा। किसने? टेकचंद्र ठाकुर ने। किसकी तर्ज पर? हेनरी फील्डिंग के उपन्यास टॉम जोन्स की तर्ज पर टेकचंद्र ठाकुर ने आलालेर गुरेर गरेर दुलाल नामक उपन्यास रचा। और विद्वान जो हैं इसको, कई विद्वान जो हैं इसको प्रथम बांग्ला उपन्यास भी मानते हैं। ओके, एक और चीज़ देख लेते हैं, दुर्गेश नंदिनी, ये भी एक उपन्यास है, अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में आया था। ठीक है, दुर्गेश नंदिनी की रचना कर प्रथम बांग्ला मौलिक उपन्यासकार के रूप में ख्याति प्राप्त बंकिम चंद्र भी अंग्रेजी उपन्यासकारों से अत्यधिक प्रभावित हैं। आगे बढ़ते हैं साथियों, अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में दुर्गेश नंदिनी हिंदी में अनुदित होकर आई थी, मतलब अनुवादित होकर हिंदी में आई थी, अनुवादित होता है इसका अर्थ। तत्पश्चात अठारह सौ बयासी ईस्वी में श्रीनिवास दास की रचना परीक्षा गुरु का प्रकाशन हुआ, जिसे जहाँ हिंदी आना हिंदी, ठीक है, जिसे हिंदी के प्रथम मौलिक उपन्यास होने का गौरव प्राप्त है। किसको? परीक्षा गुरु को, जो कि लिखा है श्रीनिवास दास ने, ठीक है, इसको प्रथम उपन्यास होने का गौरव प्राप्त है। आगे इस उपन्यास, इस प्रकार हिंदी के प्रारंभिक उपन्यासों पर बांग्ला और अंग्रेजी उपन्यासों की स्पष्ट छाप देखी जा सकती है। आगे है हिंदी में नोवेल के अर्थ में उपन्यास पद का सर्वप्रथम प्रयोग, ये इंपॉर्टेंट है साथी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे इंपॉर्टेंट है साथी जो मैं करवा रहा हूँ। तो हिंदी में नोवेल के अर्थ में उपन्यास पद का सर्वप्रथम प्रयोग भारतेंदु हरिश्चंद्र ने सन 1875 में अपनी पत्रिका हरिश्चंद्रिका, हरिश्चंद्र चंद्रिका में प्रकाशित अपनी पूर्ण रचना मालती के लिए किया था। किस रचना के लिए? अपनी अपूर्ण अधूरी रचना मालती के लिए किया था उपन्यास पद का प्रयोग। किस पत्रिका में? इस पत्रिका में, हरिश्चंद्र चंद्रिका। ओके, आगे अध्ययन की सुविधा के लिए हिंदी उपन्यास का काल विभाजन स्थूल रूप से ऐसे किया जा सकता है: प्रेमचंद पूर्व युग, प्रेमचंद युग, प्रेमचंदोत्तर युग और स्व-, स्वातंत्र्योत्तर युग। ओके, तो इस प्रकार हम चार भागों में विभाजित कर सकते हैं उपन्यास को। अभी प्रेमचंद से तीन उपन्यास जो हैं, जहाँ पर माफ़ करिएगा, युग बन गए, एक प्रेमचंद युग, एक प्रेमचंद पूर्व युग, एक प्रेमचंदोत्तर युग। ठीक है, और जो प्रेमचंद क्यों? क्योंकि प्रेमचंद जो है हिंदी में सबसे अच्छे पढ़े जाने वाले, बहुत ज़्यादा पढ़े जाने वाले उपन्यास हैं, उपन्यासकार हैं। उपन्यासों के संदर्भ, संदर्भ में जे कि कौन से विद्वान ने कौन सा उपन्यास पहला माना वो देख लेते हैं। देवरानी जेठानी की कहानी उपन्यास जो है 1870 में आया, पंडित गौरीदत्त ने इसे लिखा। डॉक्टर गोपाल राय जो कि अच्छे आलोचक हैं, इन्होंने कहा कि ये पहला उपन्यास है हिंदी का। आगे है भाग्यवती जो कि 1877 में आया और श्रद्धा राम फ्लोरी ने इसको लिखा और डॉक्टर विजय शंकर मल्ल कहते हैं कि ये हिंदी का पहला उपन्यास है, जो कि बहुत से विद्वान इसको सहमत, इससे सहमत नहीं है। आगे है परीक्षा गुरु, क्या है?
परीक्षा गुरु। परीक्षा गुरु अठारह सौ बयासी ईस्वी में लिखा गया लाला श्रीनिवास दास श्रीनिवास दास के द्वारा। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि ये सबसे पहला हिंदी में उपन्यास है। कुछ और जानकारियाँ, इनमें अधिकतर यथार्थवादी शैली के आधार पर आख्यान परक शैली का प्रयोग किया गया है। ठीक है, आख्यान मतलब कथात्मक का कहानी का एक कहानी होती है ना, जैसे ऐसे कहानी वाले तत्व इन उपन्यासों में मिलते हैं। इसलिए कुछ विद्वान जो मानते हैं कि देवरानी जेठानी की कहानी और भाग्यवती हिंदी की हिंदी के पहले उपन्यास हैं, तो वो बताऊँ कि वो खरे नहीं उतरते हैं उपन्यास की शैली में, इसलिए उसमें आख्यान पूरक आख्यान परक शैली है, इसलिए उनको कहानी भी माना जाता है, बड़ी कहानी भी माना जाता है। ओके, लेकिन परीक्षा गुरु को बहुत सारे विद्वान जो हैं वो वास्तविक उपन्यास मानते हैं हिंदी का। आगे, इस युग में मुख्यतः तीन प्रकार के उपन्यास लिखे गए। किसमें साथी, किस युग में हम पढ़ रहे हैं? प्रेमचंद पूर्व युग। कौन सा? प्रेमचंद पूर्व युग। ठीक है, इसमें तीन प्रकार के उपन्यास लिखे गए। एक है सुधारवादी, दूसरा मनोरंजन पूरक उपन्यास जिसमें तिलिस्मी अयारी उपन्यास हैं, जासूसी वाले उपन्यास हैं, चौथा है ऐतिहासिक उपन्यास। ठीक है, तो तीन तरह के उपन्यास जो है इसमें देखने को हमें मिल जाते हैं। प्रेमचंद पूर्व युग के महत्वपूर्ण उपन्यास और उपन्यासकारों के बारे में पढ़ेंगे। गौरी दत्त, पंडित गौरी दत्त, इनका साथियों आपने जन्म काल जरूर लिख लेना है, मतलब जितना भी है देखिए अठारह सौ छत्तीस ईस्वी इनका जन्म हुआ है। ठीक है, तो इनका जन्म आपने जरूर लिख लेना है क्योंकि क्रमानुसार आपको रचनाकार वहाँ दिए जाएंगे, क्रमानुसार उनका नाम दिया आ, नाम स्थापित करना होगा कि हाँ किसका जन्म पहले हो उसको पहले रखिए, उसके बाद जिसका हो उसके बाद उसको रखना है। ठीक है, तो पंडित गौरीदत्त ने देवरानी जेठानी की कहानी को लिखा इस युग में। आगे है जैसे ईश्वर प्रसाद और कल्याण राय, ये दो लेखक हैं, इन्होंने दोनों ने मिलकर ये उपन्यास लिखा है। इनका मुझे जन्म काल नहीं मिला है, वैसे भी बहुत प्रसिद्ध उपन्यासकार नहीं है, लेकिन इनका जो उपन्यास बामा शिक्षक जो कि अठारह सौ बहत्तर में आया, बहुत बार पूछा गया है, बहुत बार पूछा गया कि इन्होंने लिखा है ईश्वर प्रसाद, ईश्वरी प्रसाद और कल्याण राय ने मिलकर लिखा है इसको। आगे है श्रद्धा राम फिलौरी, अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में इनका जन्म हुआ, अठारह सौ इक्यासी में परलोक सिधारे और इन्होंने भाग्यवती नाम से, ठीक है, उपन्यास लिखा, अठारह सौ सतहत्तर में आया था। आगे है लाला श्रीनिवास दास जो कि अठारह सौ इक्यावन इनका जन्मकाल माना जाता है, कहीं कहीं पुस्तकों में आपके अठारह सौ पचास भी मिल जाएगा। ठीक है, जन्म इनका। तो परीक्षा गुरु नाम का उपन्यास लिखा अठारह सौ बयासी ईस्वी में। आगे है बालकृष्ण भट्ट, अठारह सौ चौवालीस ईस्वी में इनका जन्म हुआ, उन्नीस सौ चौदह में परलोक सिधारे और रहस्य कथा अठारह सौ उनासी ईस्वी में इनका उपन्यास आया। फिर है नूतन ब्रह्मचारी अठारह सौ छियासी ईस्वी में आया। सौ अजान एक अजान अठारह सौ बानवे ईस्वी में उपन्यास आया। और सद्भाव का अभाव ये उनका अधूरा उपन्यास रह गया। ठीक है, ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे अभी कि उनका कौन सा उपन्यास जो है अधूरा रह गया, तो सद्भाव का अभाव। ठीक है साथियों, तो इस वीडियो में साथियों इतनी ही जानकारी, और भी बहुत सारी वीडियोस लाएंगे। अभी प्रेमचंद उपन्यास करवा रहे हैं हम, तो उपन्यासों के संदर्भ में आपको बता दूं कि प्रेमचंद के सभी सभी उपन्यास हमने डिस्कस करे हैं, प्लेलिस्ट उसकी बन जाएगी, बनी हुई है साथियों, वो आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। और प्रेमचंद पूर्व युग को पढ़ा हमने, और बाकी हम प्रेमचंद युग, प्रेमचंदोत्तर युग और स्वतंत्रोत्तर युग जो है उपन्यासों से संबंधित, वो हम अगली वीडियोस में साझा करेंगे आपके साथ। इस, इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।